Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज हम पिक अ कार्ड करेंगे और हम देखेंगे कि third party daily update में क्या आता है, third party और आपके पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है, क्या सिचुएशन है। तो मैंने यहाँ पर दो पाइल रखे हैं, आप कोई सही पाइल चूज कर सकते हैं, pile number one, pile number two. आप ये जानना चाहते हैं कि third party और आपके पार्टनर के बीच की सिचुएशन क्या है, तो ये है पाइल नंबर वन, और अगर आपने ये वाला पाइल चूज किया है तो ये है pile number two. Okay dear, आपने पाइल चूज कर लिया होगा कि third party और आपके पार्टनर के बीच की सिचुएशन क्या है, क्या निकलता है third party और आपके पार्टनर की सिचुएशन में। तो चलिए आज हम कार्ड्स निकालते हैं फटाफट से और देखते हैं कि third party और आपके पार्टनर की सिचुएशन से क्या निकलता है, क्या चल रहा है दोनों के बीच में। तो डियर देखते हैं क्या चल रहा है दोनों के बीच में, क्या है इन दोनों के बीच की सच्चाई। प्लीज यूनिवर्स गाइड करें कि इन दोनों के बीच की सच्चाई क्या है, क्या चल रहा है इस third party और आपके पार्टनर के बीच में, क्या चल रहा है, क्या चल रहा है इस third party और आपके पार्टनर के बीच की सिचुएशन क्या है। ओके डियर, काफी कार्ड्स निकल चुके हैं। चलिए अब हम देखते हैं कि कार्ड्स क्या आए हैं। ओके, बॉटम की एनर्जी देख लेते हैं। यहाँ पर है नाइट ऑफ पेंटिकल्स, बॉटम की एनर्जी से आया है नाइट ऑफ पेंटिकल्स। और नेक्स्ट कार्ड जो है three of swords. Oh my god, यहाँ पर एस ऑफ कप्स है पर वो भी रिवर्स में है। चलिए, तो जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है, यहाँ पर नाइट ऑफ पेंटिकल्स आया है, थ्री ऑफ सोर्ड्स आया है। हम कार्ड्स देख लेते हैं कि कार्ड्स हमें क्या बता रहे हैं, कार्ड्स की एनर्जी क्या आई है। तो डियर यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स आया है, ठीक है, यहाँ पर डेथ का कार्ड आया है। देखिए शुरुआत के साथ ही आ गया है डेथ का कार्ड, कहीं ना कहीं डेथ का कार्ड भी निकल चुका है। पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है, टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है, यहाँ पर किंग ऑफ वॉन्ड की एनर्जी आई है, भर भर के बिल्कुल दिख रहा है सब कुछ यहाँ पर। देखिए टेम्परेंस है ना, लीजिए एम्परर भी आ गए हैं, एम्परर की एनर्जी भी आ गई है, टेन ऑफ कप्स है। डियर यहाँ पर बहुत सारी एनर्जीज आई है, पता है आपको यहाँ पर third party और आपके पार्टनर के बीच की जो एनर्जीज आई है उसमें काफी लोगों के लिए एनर्जी निकली है। काफी हद तक मुझे ऐसा लग रहा है कि ये एनर्जी जो निकली है काफी लोगों से रेजोनेट कर सकती है, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसी चीजें दिख रही है जहां पर ये दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर और third party का जो हाल है, कार्ड्स आपको दिख जाएं, ओके डियर, तो कार्ड्स आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। सबसे पहले तो साइन देख लीजिए, यहाँ पर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है और एरीज, लियो, सेजिटेरियस है, ठीक है। तो ये साइन यहाँ पर दिख रहे हैं। बात करी जाए कि क्या चल रहा है third party और पार्टनर के बीच में, सबसे पहले तो मैं कुछ ऐसा बता देती हूँ कि ये third party, मैंने उस दिन भी बताया था कि इस third party का पूरा ध्यान आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं मनाने में लगा हुआ है। तो वही एनर्जी आ रही है कि ये third party अभी आपके पार्टनर की उस एनर्जी को देख रही है कि जहां पर ये अपने परिवार की तरफ मुड़ मुड़ के देख रहे हैं। आपके पार्टनर जो है कहीं ना कहीं आपकी तरफ पीछे मुड़कर देख रहे हैं अपना परिवार, अपनी फैमिली, अपना love, अपना love relationship जिसके साथ में कभी उन्होंने सपने देखे थे, कभी उन्होंने इस बात के लिए सपने देखे थे कि एक मेरा परिवार होगा, एक मेरा हैप्पी लाइफ जी पाऊंगा मैं, तो जी पाऊंगी या जी पाऊंगा। डियर, मेल फीमेल कोई भी हो सकता है आपका पार्टनर, आप अपने हिसाब से ले लीजिए, ठीक है डियर। मैं ऐसा बोलती हूँ, रिलेशनशिप पूरी जिंदगी पीछे छोड़ दी इस third party के चक्कर में, और मैं किस हालात में घूम रहा हूँ, आज मैं इस हालात में घूम रहा हूँ, मैं सहन कर रहा हूँ इस third party की सारी गलतियां, इस third party का बिहेवियर, इस third party का ईगो, सब कुछ मैं सहन कर रहा हूँ। ये third party family, ex, girlfriend, boyfriend कोई भी हो सकता है डियर, आप अपने हिसाब से ले लीजिए। लेकिन मुझे यहाँ पर यह दिख रहा है कि आपके पार्टनर इस third party का बर्डन लेकर सर पर घूम रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि उनको इस रिश्ते में अब रहने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि ये third party हद से ज्यादा हो सकता है कि इनकी लाइफ में इनके फैमिली से कोई फादर इशू है जो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करा है, जिसके कारण आप दोनों के रिश्ते में बहुत सारी प्रॉब्लम आ गई थी, किसी बात को लेकर बहुत ज्यादा दिक्कत आ गई थी और बैलेंस कहीं ना कहीं डगमगाया था। तो वो चीज यहाँ पर दिख रही है। और ये third party और आपके पार्टनर के बीच में डियर ऐसा दिख रहा है कि कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है। third party जो है अभी वो आपके पार्टनर को पूरी पूरी नजर रख कर देख रही है कि आपका पार्टनर कर क्या रहा है, क्योंकि इसको समझ में आ गया है इस third party को कि ये आपके पार्टनर को जितना मना रही है आपका पार्टनर मान नहीं रहे हैं, आपके पार्टनर की एनर्जी पे काम कर रही है, आपके पार्टनर के दिल पर काम करने की सोच रही है। पर डियर यहाँ पर आपके पार्टनर अपने ईगो में बैठे हुए हैं, आपके पार्टनर जो है अपने घमंड में बैठे हुए हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि ये third party उनके सामने क्या प्रेजेंट कर रही है, third party क्या दिखाना चाह रही है। आपके पार्टनर को third party बहुत सारे इमोशंस दिखा रही है, इमोशंस दिखा के, फीलिंग्स दिखा के इस पार्टनर को कहीं ना कहीं परेशान करने का काम सोच रही है। पर डियर यहाँ पर तो आपके पार्टनर का जो मुझे रवैया दिख रहा है ना, जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है, बहुत ज्यादा ईगो में दिख रहे हैं आपके पार्टनर। उनको अभी ईगो जो है बहुत ज्यादा हो रहा है। और डियर कहीं ना कहीं आपके पार्टनर जो है अभी अपनी सारी बातों को समझ रहे हैं, सही गलत बातों को समझ रहे हैं। ये third party उनको स्पाई करती है, वो ये भी जानते हैं कि ये third party जो है, हो सकता है आजकल आपके पार्टनर जो है इस third party पर नजर नहीं रख रहे हैं, third party से बात नहीं कर रहे हैं। जिस तरह की third party से कांटेक्ट में रहते थे, बात करते थे, अभी ये सारी चीजें बंद है। तो ये third party जो है बे-, बेचैन हो रही है आपके पार्टनर के बारे में जानने को कि आपका पार्टनर कर क्या रहा है, आपकी लाइफ में इन्वॉल्व हो गया है या ये कर क्या रहा है। तो यहाँ पर एक ऐसी एनर्जी दिख रही है कि ये third party जो है कहीं ना कहीं आपके रिश्ते से ऐसा इसको महसूस हो रहा है कि इसका जो पत्ता है वो कट आउट हो गया है, ये third party को निकाल फेंका है आपके पार्टनर ने अपनी जिंदगी से, तो इस ऐसा महसूस हो रहा है। और कहीं ना कहीं ये यूनिवर्स से, डिवाइन से सपोर्ट चाह रही है प्यार के लिए, love के लिए, और इसको सपोर्ट नहीं मिल रहा है। इसको ऐसा महसूस हो गया है कि ये रिश्ता आगे नहीं बढ़ पाएगा, अब इस पार्टनर को ये मना नहीं पाएगी। तो यहाँ पर ये क्या कर रही है, यहाँ पर प्रेशर बना रही है, किसी तरह का बर्डन। हो सकता है कि आपके पार्टनर को किसी तरह की एनर्जी में दबाने की कोशिश कर रही है, आपके पार्टनर का कोई सीक्रेट इसके पास है, किसी तरह की कोई सीक्रेट बात इस third party को पता है। हो सकता है कि बिजनेस से रिलेटेड कोई सीक्रेट हो, हो सकता है कि love relationship से रिलेटेड कोई सीक्रेट इसके हाथ में लगा है, तो जिसको लेकर ये third party सोशल मीडिया की भी धमकी, अ, दे रही है, या फिर यूं समझ लीजिए कि सोशल मीडिया के बारे में बता रही है कि मैं आजकल सोशल मीडिया भी चलाती हूँ, ऐसा मत सोचो, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, मेरे बहुत सारे, अ, लोग हैं जो मुझे सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर किसी तरह की बात, किसी तरह का इन्फ्लुएंस करती हुई दिख रही है ये third party, ताकि आपके पार्टनर पर प्रेशर बना सके, आपके पार्टनर पर बर्डन डाल सके। और डियर सता रही है, पता है आपको, सता रही है हर तरह से, थके हारे सताया सा इंसान महसूस कर रहा है आपका पार्टनर अपने आप को, और ये third party उनको सता रही है। और डियर ये third party नहीं चाहती है कि आपका पार्टनर जो है आपकी तरफ आ जाए, हर मुमकिन कोशिश कर रही है ये third party बैलेंस को खराब करने की। अगर आपके पार्टनर इतना बर्डन उठाकर बैलेंस बनाकर चलने की कोशिश कर रहे हैं ना, आपकी तरफ जाने की भी कोशिश कर रहे हैं, तो ये third party जो है, सॉरी, ये third party जो है काफी हद तक उनके बैलेंस को डिस्टर्ब करना चाहती है। ये third party नहीं चाहती है कि आपके पार्टनर हैप्पी फैमिली के सपने देख सकें, हैप्पीनेस की तरफ बढ़ सके। ये third party आपके पार्टनर पर बर्डन देना चाहती है। ये third party बार-बार उनको ऐसी सिचुएशन में लाकर रखना चाहती है जहां पर वो अकेले एक कदम भी ना बढ़ पाए, और आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं ये third party जो है अनबैलेंस करने की कोशिश कर रही है, किसी ना किसी तरह का कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर रही है, या फिर कोई ऐसी बात ये third party जो है आपके पार्टनर के सामने प्रेजेंट करना चाहती है जिससे आपके पार्टनर जो है ना डर जाएं। हो सकता है आपके पार्टनर को डराया भी है इस third party ने किसी बात को लेकर, हो सकता है कि इस third party ने किसी बात का आपके पार्टनर को, अ, हवाला भी दिया हो सकता है कि भाई ऐसी बात है कि आप अगर मेरे साथ में नहीं रहते हैं, मेरे साथ में रिश्ता खत्म करते हैं तो मैं आपकी फैमिली वालों को बता दूंगी या आपके परिवार वालों को बता दूंगी। तो यहाँ पर किसी तरह का कोई, अ, शिकायत, कोई किसी तरह की कोई, अ, बातें यहाँ पर चल रही है third party और आपके पार्टनर के बीच में। पर डियर जो भी बातें चल रही है, जो भी सिचुएशन चल रही है इस third party और आपके पार्टनर के बीच में बिल्कुल भी अच्छी नहीं चल रही है और यहाँ पर आपके पार्टनर गिल्ट फील कर रहे हैं। उनको लग रहा है कि अभी उनको निकलने में इस third party से बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि जब जब वो निकलने के बारे में सोचते हैं, जब जब वो जाने के बारे में सोचते हैं तो क्या हो रहा है, प्रॉब्लम क्रिएट होती है, कुछ ना कुछ दिक्कतें आने लगती है, आपके पार्टनर पर जिम्मेदारियां आ जाती है, आपके पार्टनर को इस तरह के इमोशंस के आगे झुकना पड़ जाता है कि वो मजबूर हो जाते हैं। पर डियर यहाँ पर आपके पार्टनर स्ट्रॉन्ग डिसीजन ले चुके हैं, कहीं ना कहीं अपने ईगो को आगे रख रहे हैं और डियर लेना है, आना है, पर बहुत स्लो एनर्जी है। नाइट ऑफ पेंटिकल से आपको लेके बहुत ज्यादा बातें सोची जा रही है, आपको लेके पैशनेट भी हो रहे हैं आपके पार्टनर, आपकी तरफ कदम भी बढ़ाना है, पर जो दिल उन्होंने आपका तोड़ा है इस third party के कारण, इन्होंने कुछ दिल को आपके ऐसा लग रहा है रुलाया है, ठीक है, आपके दिल को तोड़ा है, तो उस बात को लेकर उनको ये फील हो रहा है कि आप इनका कप जो है अब एक्सेप्ट नहीं करोगे, अब आप इनके जो कप है, अब जो इनका प्यार है उसको आप एक्सेप्ट नहीं करोगे। अगर ये कप ऐसा आता तो शायद आप एक्सेप्ट कर लेते, लेकिन इनको ऐसा लग रहा है कि आप अब इनके प्यार को ठुकरा दोगे, अब आप इनको माफ नहीं कर पाओगे और अब आप इनसे कोई कम्युनिकेशन भी नहीं कर पाओगे, किसी तरह की बात भी नहीं करना चाहते हो। तो ये पार्टनर आपसे बात करना भी चाहता है, आपको बताना भी चाहता है कि ये ऐसे सिचुएशन में फंस गए हैं, उसके लिए आपसे माफी मांग रहे हैं, आपको बोल रहे हैं कि आप इनका प्यार जो है एक्सेप्ट कर लो। तो यहाँ पर बस यही एनर्जी आई है बॉटम से, जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है कि अभी भी आपके पार्टनर जो है इस third party में हैप्पी नहीं है। हाँ, पीछे मुड़ मुड़ के जरूर देख रहे हैं आपके पार्टनर इस third party के साथ में रहते हुए, और उनको ऐसा फील भी हो रहा है इस third party के साथ में कि अब उनको इस third party के साथ में शायद रिश्ते को खत्म कर देना चाहिए, क्योंकि ये रिश्ता बहुत ऐसा हो चुका है, बहुत ज्यादा बर्डन सहन करना पड़ रहा है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, बात बात पर झगड़ा, बात बात पर दिक्कत, ईगो दिखाना, वो सारी सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट होती रहती है। और अब आपके पार्टनर थक चुके हैं, अब उनको ऐसा लग रहा है कि अब उनको इस सिचुएशन में नहीं रहना है। आपके साथ में जो लाइफ थी शायद उसी में उनकी जिंदगी खुश थी। अगर वो किसी पैसों के पीछे या फिर किसी ऐसी चीज के पीछे इस third party की तरफ आ गए थे, इस रिश्ते पे काम कर रहे थे जो शायद उनका एक लालच था, अब वो नहीं चाहते हैं, उन सब चीजों को त्यागना चाहते हैं। वो अपना परिवार, अपनी फैमिली, अपना love, अपना हैप्पीनेस लाइफ चाहते हैं। वो चीज यहाँ पर दिख रही है, उसके लिए बैलेंस बनाते दिख रहे हैं। तो जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है, यहाँ पर यही रीडिंग आई है और यही एनर्जी आई है आपके पार्टनर की।
दिल उनका टूटा हुआ है, अभी बहुत ज़्यादा तकलीफ में है और third party जो है हर एक मुमकिन कोशिश कर रही है आपके पार्टनर की जो उनका डिसीजन है उसको चेंज करने के लिए, ठीक है। और नहीं कर पा रहे हैं तो बर्डन भी डाल रही है, किसी तरह का प्रेशर भी डाल रही है। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर third party करती हुई दिख रही है। और चलिए हम देखते हैं कि यहाँ पर क्या इमेजेस आते हैं। ओके डियर, काफ़ी टाइम हो चुका हमने इमेजेस नहीं निकाले थे, तो देखते हैं। चलिए हम इमेजेस निकालते हैं और देखते हैं कि क्या इमेजेस आते हैं। प्लीज यूनिवर्स गाइड करें। ओके आ जाओ यार, इतना टाइम क्यों लगा रहे हो। चलिए ठीक है, इतने इमेजेस आए हैं यहाँ पर डियर। हो सकता है टी से किसी का नेम आता हो, हो सकता है ए से, ठीक है, अंकित हो सकता है, अनन्या हो सकता है, एच वी, देख लीजिएगा आपका या आपके पार्टनर के नेम के इमेजेस हो, ठीक है, क्योंकि ये पिका कार्ड है इसलिए मैंने निकाल लिए हैं। और यहाँ पर है एम, यहाँ पर है फोर नंबर, फोर है, हाँ फोर नंबर है, हो सकता है किसी के डेट ऑफ बर्थ हो, फाइव नंबर है। और डियर यहाँ पर टी आर हो सकता है डियर, वी हो सकता है। वी देखिए, वी से बहुत सारे लोग हैं, ऐसा लग रहा है वी से बहुत सारे लोगों की एनर्जी आई है। और डियर यहाँ पर वी थ्री टाइम आया है, हो सकता है कि आपके पार्टनर का नेम we हो या फिर आपका नेम we से आता हो, तो एफ की एनर्जी भी आई है। आप या आपके पार्टनर जो है एफ हो सकते हैं, डब्ल्यू से किसी का नाम आता हो। और यहाँ पर टी है, टी और डियर टी, टी भी टी थ्री टाइम्स आया है और ए जो है टू टाइम्स आया है, हो सकता है ए से किसी का नेम हो, डब्ल्यू भी टू टाइम आया है। ओके डियर, तो जो इमेजेस आए हैं वो आपको दिख रहे होंगे। I hope आपको रीडिंग जो है अच्छी लगी होगी, कुछ ना कुछ गाइडेंस मिला होगा। रेजोनेट करी हो तो डियर लाइक कर दीजिएगा, और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you दिल से। हेलो पाइल नंबर टू, जिन्होंने ये वाला पाइल चूज किया था, चलिए देखते हैं कि third party और आपके पार्टनर के बीच की सिचुएशन क्या है, क्या चल रहा है इन दोनों के बीच में। तो चलिए देखते हैं कि third party और आपके पार्टनर के बीच की सिचुएशन क्या है, क्या चल रहा है इन दोनों के बीच में। तो प्लीज यूनिवर्स गाइड करें कि क्या चल रहा है। चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या आ रहे हैं। तो यहाँ से कुछ कार्ड्स निकालते हैं, ये कार्ड्स आ रहा है तो हम ले लेते हैं। और क्या चल रहा है third party और आपके पार्टनर के बीच की सिचुएशन में, क्या हो रहा है third party और आपके पार्टनर की सिचुएशन में, प्लीज यूनिवर्स गाइड करें कि क्या चल रहा है। चलिए काफी कार्ड निकल चुके हैं डियर, और देखते हैं कि बॉटम की एनर्जी क्या आई है। बॉटम की एनर्जी से एस ऑफ पेंटिकल्स है, यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स है और डियर टावर, ठीक है, तो टावर की एनर्जी आई है, एस ऑफ पेंटिकल्स और टावर भी आया है। ये third party जो है ऐसा लग रहा है, देखिए यहाँ पर किंग ऑफ वॉन्ड की एनर्जी आई है, यहाँ पर टू ऑफ वॉन्ड्स Next card the world का कार्ड है। और डियर यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये जो देखिए यहाँ पर जजमेंट भी है और थ्री ऑफ सोर्ड्स भी है, ठीक है, थ्री ऑफ सोर्ड्स भी है, सिक्स ऑफ सोर्ड्स भी है और डियर चैरियट भी है। चैरियट की एनर्जी आई है, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स भी आया। अच्छा, queen of wands and king of wands दोनों की एनर्जी आई है, दोनों की एनर्जी यहाँ पर निकल के आई है। दोनों ही दिख रहे होंगे आपको कि ये third party और आपके पार्टनर के बीच में जो एनर्जी निकल के आई है, आप देख पा रहे हैं कि क्या एनर्जी आई है। डियर यहाँ पर बात करी जाए कि आपके पार्टनर और third party के बीच में, तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर और third party के बीच में एक अट्रैक्शन वाली बॉन्डिंग यहाँ पर दिख रही है। हो सकता है कि third party और आपके पार्टनर जो है अट्रैक्टिव हैं, एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट रहते हैं। यहाँ पर जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है, यहाँ पर यह एनर्जी आई है। सॉरी, जो आया है वही मैं बताऊंगी, शुगर कोटिंग नहीं है। तो यहाँ पर यही आया है कि अट्रैक्ट बहुत रहते हैं इस third party की तरफ आपके पार्टनर, कहीं ना कहीं उनका ध्यान जो रहता है वहीं third party पर लगा रहता है और third party के साथ में ही ये अटैच है। शायद आपको पता है कि ये पार्टनर की लाइफ में third party है और आप अच्छे से जानते हो। ऐसा भी नहीं, कुछ लोगों के पार्टनर तो छुप छुप के डेली बातें करते हैं, डेली मिलते हैं, तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। और डियर यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये third party जो है काफ़ी हद तक आपके पार्टनर को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर चुकी है। ऐसा दिख रहा है कि ये पार्टनर पूरी तरह से आपको छोड़कर इस third party की लाइफ में इन्वॉल्व हो गए हैं, इस third party के साथ में ही रहते हैं, इस third party के साथ में उनका उठना बैठना है, घूमना फिरना है। ये पाइल कुछ लोगों से रेजोनेट करेगा, लेकिन यहाँ पर जो हकीकत आई है वो आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है कि यहाँ पर ये पार्टनर जो है इस third party के साथ में कहीं ना कहीं उठना बैठना घूमना फिरना वो चल रहा है। और डियर यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि कुछ लोगों के पार्टनर जो हैं इस third party की तरफ ऐसा दिख रहा है कि शादी कर चुके हैं। अगर शादी कर चुके हैं तो वहीं रहते हैं, पर डियर इन दोनों के बीच में एक ऐसा इशू चल रहा है जहां पर डिवोर्स वाली सिचुएशन आ रही है। पता है आपको कि ये पार्टनर आपको छोड़कर जा चुके हैं, इस third party के अट्रैक्शन में रहे हैं, जो भी कुछ रहा है यहाँ पर ये दिख रहा है। लेकिन अब जब ये पूरी दुनिया मान चुके थे इस third party को, third party इनको अपनी दुनिया मान चुकी थी, दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं पाते थे, पर हालात ऐसे हो गए कि अब ये third party जजमेंट मांग रही है। आप देख पा रहे हैं कि ये third party जो है जजमेंट मांग रही है, गिड़गिड़ा रही है यूनिवर्स के आगे, डिवाइन के आगे कि अब वो आपके पार्टनर को शायद अपनी जिंदगी में नहीं रख पाएगी, या ये एनर्जी आपके पार्टनर की है कि उनको कहीं ना कहीं डिवोर्स चाहिए इस third party से, इस third party से डिवोर्स नहीं तो निकलना चाहते हैं। कुछ लोगों का लीगल इशू है, कुछ लोगों का ऐसा लग रहा है कि उसका पार्टनर अगर ऐसे ही उस third party में रह रहा था, फंसा हुआ था, तो वो वहां से निकलना चाहता है, उसको जजमेंट चाहिए। तो आपके पार्टनर को यहाँ पर जजमेंट चाहिए, अब वो वहां से निकलना चाहते हैं, उनको उस third party के साथ में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि ये third party कहीं ना कहीं उनको जबरदस्ती शादी के लिए प्रेशर डाल रही है, जबरदस्ती किसी तरह का कोई बातें बना रही है। हो सकता है कि ये third party किसी भी तरह से आपके पार्टनर के दिल तक पहुंचने की कोशिश कर रही है। हो सकता है इसने ऐसे कुछ कारनामे किए हैं जिससे आपके पार्टनर के दिल को कहीं ना कहीं ठेस पहुंची है, आपके पार्टनर को हर्ट हुआ है। और डियर ये पार्टनर जो है बहुत ज़्यादा रो रहे हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ में है, इस सिचुएशन को सहन कर पाना उनके बस की बात नहीं हो रही है। और डियर ये पार्टनर निकलना चाहते हैं, एक्शन लेना चाहते हैं, उनको एक्शन लेना ही होगा, क्योंकि अब उनको ऐसा लग रहा है कि ये third party जबरदस्ती कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को बहुत ज्यादा प्रेशराइज कर रही है। और ये पार्टनर जब भी निकलने की बात करते हैं, जब भी कुछ बातों के बारे में सोचते हैं, तो ये third party जो है दुहाइयां देकर एक्शन तो हंड्रेड परसेंट लेंगे डियर, पर ये जो third party है ना, किसी ना किसी तरह से रुकावटें पैदा करना इसकी आदत है। और डियर ये किसी ना किसी तरह का ड्रामा, किसी ना किसी तरह के प्रॉब्लम क्रिएट करना चाहती है। तो यहाँ पर third party जो है आपके पार्टनर की तरफ अपने कदमों को लेती हुई दिख रही है। और डियर यहाँ पर आपके पार्टनर जो है अब जजमेंट चाह रहे हैं और आपके साथ में भी जजमेंट करना चाहते हैं। अगर आपके पार्टनर ने इस third party के कारण आपके साथ में इनजस्टिस किया था तो कुछ लोगों के पार्टनर जो है जस्टिस करना चाहते हैं और कुछ लोगों के पार्टनर को अभी भी अकल नहीं आई है। ठीक है, देखिए जो सच्चाई है उसे एक्सेप्ट करना चाहिए, उसे सुनना चाहिए। कुछ लोगों के पार्टनर तो निकल चुके हैं, कुछ लोगों के पार्टनर वहीं फंसे हुए हैं, वहीं पर अपनी जिंदगी बिता रहे हैं, वहीं पर रह रहे हैं और निकलने के बारे में सोचते हैं तो वो third party के साथ में ही उन्हें खुशी मिलती होगी, भले ही वो third party कैसी भी सिचुएशन में रख रही हो, पर कुछ लोग वहां पर अपनी दुनिया मानकर रह रहे हैं। तो कुछ के पार्टनर जो हैं निकल चुके हैं, कुछ के पार्टनर फंसे हुए हैं। जो लोग फंसे हुए हैं हम उस पर भी एक रीडिंग बनाएंगे कि जिनके पार्टनर third party में फंसे हुए हैं, निकल ही नहीं पा रहे हैं, उनका भविष्य क्या होने वाला है, उनका फ्यूचर क्या होने वाला है। इस टॉपिक पे मैं वीडियो जरूर लाऊंगी। ठीक है डियर, तो यहाँ पर ये दिख रहा है कि अभी तो फिलहाल ये दिख रहा है कुछ लोगों के पार्टनर बहुत जल्द एक्शन लेंगे, बहुत जल्द जजमेंट वाली उम्मीद रख के बैठे हुए हैं और ये पार्टनर third party से निकलेंगे और third party भी कहीं ना कहीं गिड़गिड़ाती हुई दिख रही है यूनिवर्स के आगे, डिवाइन के आगे कि उसको जजमेंट चाहिए। तो ये है डियर third party और आपके पार्टनर के बीच की फीलिंग्स। I hope आपको अच्छी लगी होगी, कुछ ना कुछ गाइडेंस मिला होगा। और डियर फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you दिल से। चलिए इमेजेस देख लेते हैं डियर, मैं तो भूल ही रही थी इमेजेस को, तो देख लेते हैं कि क्या है। बाय कर दिया था मैंने तो, कि चलिए देख लेते हैं इमेजेस क्या आ रहे हैं।
यहाँ ये उचक के आ गया है एक और। एच, एच हो सकता है किसी का नेम, एच से ए से हो सकता है डियर। यहाँ पर डब्लू है, हो सकता है आपका या आपके पार्टनर का नेम। यू, ई, ई से किसी का नेम हो। Y, T, R, F, T, okay. M से किसी का नेम हो सकता है डियर। एन, एन से I, C, C, broken heart, I, K, T. देख लीजिए आप, आपका या आपके पार्टनर के नेम का इमेजेस हो सकता है। यहाँ पर एक ही नंबर आया है और डियर यहाँ पर फोर नंबर आया है। हो सकता है आपका या आपके पार्टनर की डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। ठीक है डियर, तो यहाँ पर इमेजेस आपको दिख रहे होंगे, जो निकले थे वो मैंने आपको बता दिया है। सिर्फ एक नंबर यहाँ पर दिख रहा है, फोर नंबर। आई होप आपको अच्छा लगा होगा रीडिंग, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।